राम राम कोड़ेस मुझे उमीद आप सब बहुत अच्छे होंगे अगर आपको आपके DSS related placement और internship preparation में दिक्कत आ रहे है देन डू जेकाडर complete placement and internship preparation course link for it is in the description box क्योंकि यह वाला question बहुत ही tough था बहुत ही अच्छा question था तो इसके लिए हम जो प्रोब कोड़ेस कंसेप्ट था उसको फॉलो करते वे करन के साथ आये हैं करन भी आज़ा मारे साथ राम राम कोड़ेस सो यह कुश्चन जाना कुश्चन उत्तर टफ नहीं लगेगा अट लीस्ट understanding पार्ट में क्या है अपको एक ग्रिट दिया होगा ग्रिट बेसिकली क्या है statements statement क्या है आयत person क्या statement ले रहा है मतलब एक रो में आयत person क्या statement दे रहा है अलग-अलग person के बारे में वह होगा ठीक है तो जैसा नॉर्मल लाइफ में होता एक person good person हो सकता है या bad person हो सकता है वेल अगर वो good person है तो जो भी बोलेगा वो truth ही बोलेगा वो कभी भी lie नहीं बोलेगा तो गुड परसन अगर किसी को गुड बोल रहे तो गुड होगा होना चाहिए और किसी के बारे में bad बोल रहे तो बैड होना चाहिए और bad person कुछ भी बोले उसका कोई फर्क नहीं पड़ता ठीक है वो good तो बोले बैड बोले से कुछ नहीं होता कि बैड का कोई value नहीं बात का बैड कुछ भी बोलता रहे उससे हमें फर्क नहीं पड़ता यह थोड़ा डाउट है में ठीक है ठीक और सेकंड एक चीज और भी हो सकता है कि को एक पर्सन अगले पर्सन के बारे में कमेंट करना प्रिफर ना करें तो यह भी केस हो सकता है कि वो उसके बारे में कमेंट ही ना करें कि वो गुड है या बैड है तो आपको बताना है कि आपको सर्टेन ये मैट्रिक्स दिया रहेगा जिसमें आयत परसिन के हिसाब से जो भी होगा मतलब मैट्रिक्स में ट्रेट जैसे करते हैं उस तरीके से कौन-कौन गुड होने चाहिए कौन-कौन बैड होने चाहिए और किसके बारे में कुछ नहीं बोला तो वैसे करके हर एक कंडिशन को आपको सैटिस्पाइब करते हुए आपको चेक करना है कि एड मैक्स केतने गूड परसन हो सकते हैं कि तो जैसे कि इस एक्जांपल पर आजाते हैं इस एक्जांपल के हिसाब से अगर हम देखें तो यह जिरोएथ परसन क्या बोल रहे हैं जीरोएथ परसन बोल रहे है कि फर्स्ट वाला पर्सन है वो गूड होना चाहिए ठीक है फर्सट पर्सन क्या बोल रहे है कि जीरोएब घोरGU नसे ठीक है और अपने बारे में और फॉर्धर्त किसी के बारे में तो कुछ कमेंट करनी रहा और वालों जो बच्चा है वो क्या बोल रहे है कि कि जो कि फॉर्स्ट एलिमेंट है मतलऽ हैं पर्स्ट सब्सक्रम है इस फ़र्ट बार्ड पर्ण काल यह वह एक्टसर्ट गोड़े सब्सक्राइब है कि तर अग हमारे पास यह क्यों यह दोनों अपस में एक दूसरे को बोल रहे हैं, इस example में जो बताया गया है, आप मान लो सबसे पहले आप एक चीज मान लो कि यह जो two है, वो good person है, वहले अगर two good person है, तो two का बोला हुआ हर बात सही होना चाहिए, अगर two का बोला हुआ हर बात सही होगा, तो इसका मतलब क् नहीं पड़ता, ठीक है, और zero के बारे में इसने कुछ comment किया नहीं है, फिर एक और बच्चा बच जाता है, zero, और zero क्या होगा, देखो अगर zero good होता, तो इसका बोला हुआ बात भी सही होना चाहिए था, तो zero बोल रहे है कि one good person है, लेकिन one तो good person नहीं है, मतलब zero का बोला ह बात गलत हो रहे है, इसका मतलब zero भी good person नहीं, zero भी bad person है, तो अगर हमने माना कि two जो है, वो good person है, तो हमारे पास at max, एक ही good person हो पाएगा, इस एरे में, right, इस matrix में, और दूसरा assumption के आप आप यह बोज़ो कि अगर आप आप आपको पता नहीं कौन गुटे कौन बैर आप अगर आप आपको पता है, तो इसका मतलब बहुत खिच्टी पकत है, एक अगर आसे को सब्सक्राइब तो दो कब आएगा इसमें दो कब आएगा तो शुब पढ़के समझा कि अगर कुशन जो नंबर है जुब तो जिरो बोल रहे हैं तो मतलब होना चाहिए तो अब आपको समझ में आ रहे हैं कि तरीके से चीज़े चल रहे हैं आपस में अपको समझ में आ रहा है अब तो आपने में डिडियूस करें ना इसके लिए बबन चलते हैं एक मतलब बेसिक पी एंजी पेचलोटे हैं देखो एक परशन के पास क्या चानसेश कोई भी एक परशन है कोई भी एक आई परशन है उसके पास क्या-क्या जोसरा या तो गुड और वो बैड हो सकता है ठीक है और यहांपर अगर आप तो अगर आप देखो तो आपका इसका किता पर्मुटेशन पॉसिबल है कोई भी एक पर्शन गुड और बैड हो सकता है अगला भी पर्शन एक गुड और बैड हो सकता है उसकते है या बैड हो सकता है या तो वह सकता है ढया हिसे हार पर्शन के पास दो और ऐसे ही हमारे पास कितने परस्ट हो सकते हैं फिटीन कितना हो सकते हैं तो फिफ्टीन होता है वाँ यह होता है थर्टी दू तो टू कब और 15 क्या हो जाएगा सम्वेर 32 इंट्व 1024 मतलब अभी भी रेंज में हैं अभी भी बाहर नहीं गया और तो और इसमें अगर मैं आपका जो लिमिट होता है ना उसके अंदर आ रहे आ रहे कि नहीं आ रहे तो भी यह अपके अंदर महीं आ रहे है जो तो अब हम क्या करेंगे हम हर पर मुटेशन जो हो सकता है और इसको अज्यूम करने के लिए हम यूज करेंगे विट मास्किंग का कंसेप इंग सुनके कंफ्यूज मत होना कंफ्यूज मत होना अभी तक जो भी हमारा चप्रेलिस्ट चला है आप उससे पूरा कापूरा कोर्रेलेट कर सकते हो इतना पढ़ाही हो चुक है उससे कुछ भी एक केस हो सकता है कि पहला बैड हो अगला गुड हो एक हो सकता है कि दोनों गुड हो और एक और क्या हो सकते है कि एक गुड हो अगला गुड हो तो अगर आप देखो तो भी अभी आप एजिम कर रहे हो तो इसका सेंस क्या हुआ कि इसमें तो कोई गुड पर्शन है नहीं इस इसमें हमने क्या जियुम कि है कि यह हम अजियूम कर रहे हैं इसको हम फिल वेरिफाई भी करने ठीक है तो टूटल कितना अजम्शन लगा अगर दो पर्शन थे तो टूब आउट लगा अगर टीन पर्शन होते तो कितना लगता इसी तरीके से करें एक बार बता ना अगर अब देखो तो इतना ही सारा कंभिनेशन हो सकता है ना या तो सब बैड हो जाए या तो फिर एक ये गुड हो या तो और अगर आप देखो तो यह क्या है यह जीरो है यह वन है यह टू है और यह यह एंड वाला क्या है यह है 7 तो आप देखो वन से लेके 7 तक क्या आप सारे एलिमेंट को आप कंसिडर करोगे मतलब आप आई इसकोल टू वन से लेके टू का पावर जो भी एंड याव आपको उससे एक कम तक आई को जब आप इटरेट करोगे तो आप सारा पर्मॉटेशन देख लोगे कि सारा पर्मॉटेशन क्या हो सकता है गुड और बैड का राइट यह समझ में आ रहे है ना पर्म इसको आप बिट्स में रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं तो यह भी एक पॉसिबल केस हो सकता है अच्छा हां समझा तो मतलब इस एक नंबर एक केस को रिपेजेंट कर रहे हैं कि हमने माना है कि इतने गुड है और बाकी सारे जो भी बैड है है तो अब देखो हमारे क्वसिट में क्या है कि सबसे पहले जिस भी पर्षेन को हमने घुड माना है वह किसी और पर्षेन जिस को हमने घुड माना है उसको बाड नहीं बोल दे अगर यह गूड़ परसन है तो हमारे किसी अजूमड गुड को यह बैड ना बोल अगर यह किसी अजूमड गूड को यह बैड बोल देगा तो यह पर मोटेशन जो हमने एस्जूम किया है वह तो गलत आजमशन हो जाएगा ना नहीं पर मोटेशन तो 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 मान लेते हैं कि यह तीनों गूड परशन है यह तीनों बैट परशन तो जो गुड परशन है वो कभी ऐसा नहीं बोल दे कि त्री और फाइव में से एक बैड है अगर ऐसा यह वन बोल दे रहा है तो यह पर्मुटेशन हमारा सही नहीं हो सकता है बता शुक्त आप सारा पर्मुटेशन जो यह रहे हो अभी आप करेंटेशन को देख रहे हो तो को सब सारा बना रहे हो तो डेखे और कभी भी अपने जिस जिसके अपने गुड माने उसको फोरी वाला भी अगें जिसको में चीज़ा करना पड़ेगा धारे दूसरा एक चीज़ा हमें चेक करना फचिक करना पड़ेगा कि जिसको भी हमने बैड प्रेशन माने देखो उसके बैड पर्शन के आम वर्ड पर तो जाना ही नहीं वहां तक मैं बात को नहीं लेकर फिर अबाने घृडब जीवर में जो खराब लोग होते हैं उनके बाद पर हमें जाना ही नहीं वह कुछ भी बोल रहे हैं उनको मतलब बस इग्णोर करो की देग्जिस्ट राइट तबी जीवन अच्छे से चल पाएगा और यह कुश्चिन भी अच्छे से बन पाएगा इसके बाद फिर आपको दिक्कत कब हो जाएगा कि जब आपका कोई गुड़ पर्शन जिसको आपने बैड आज्यूम किया इस पर्मॉटेशन में उसको आके बोल दे कि नहीं यह तो गुड़ पर्शन जैसे कि 1024 मेंसे किसी वह जाके बोल दे इन त्यों मैंसे मतलब कि यह तो बॉल ना कि पर पर आपको देशन में कि टू पैड है और सिंस वन अच्छा आदमें तो जो बहुत सभी होना चीए हमेशा तो वर टू को गुड बो दिया था मतापका यह पर्मॉटेशन को हमको रिजेट करना पड़ेगा अब आप देखो इसका कॉंपलेक्सिटी क्या हुआ एक कॉंपलेक् फच्चे के जो भी स्टेट्मेंड है सही है कि नहीं हातलों गुड वाले के साहरे स्टेट्मेंट्स हो रहे है अगर वैलिएट हो रहा है वेलन फो चेक कर लेंगे कि इस अजंचन में हमने कितना बूड पर्शन माना था जो भी गूड परशन है उसको हमने वन से रिप्रेजेंट किया है और जत्ती भी बैड है उसको हमने बिट जीरो से रिप्रेजेंट किया थिए तो हम चेक कर लेगे सब्सक्राइब जिए तो वह बैट हो गया कि आप यह सागे पीछे हो जा रहे हैं कि बहुत दीरे आ रहे हैं मैइक क्यों वह बहुत परस्ट ऑप करें लिए कि वह बैठ है वह बसंद को आप गूट एसे तो मतलि गलत बत हो गया तो अब उसके हैं इसको आप उसको आप बिजट करें बने इन फिलाएं किपे की बारति और में जिक्राट करिंए तो है तो भी पूरे बहुत है ऑफ में कमेंटरी नहीं के तो अगर वह पूरा का पूरा पर्मुटेशन जो हमने माना था वह वैलिड हो गया तो उसमें हम चेक करेंगे कि कि उससलां में हमने कितना एध ज Carrie हमने क्यों किया अगर हम देखेंगे पहले से और जो मैक्सिमन न decision हो सकते हैं उसका वैलिया डुँसे झ्मोर से है और अगर मान लो कि यही वाला पर्मटेशन सही हो गया तो इसका मतलब क्या हो कि तीनों की तीनों पर्संट जो है वो गुड हो सकते हैं ठीक है तो इसका मतलब हमें नंबर ऑफ गुड पर्संट जो है अगर हम इस से चले तो हमारा तीनों की तीनों जो गुड पर्संट है वो आपको लिखना है तूर्ण फोलो सब्सक्तों टो प्लेट इंडिस्το कब श्रॉडब प्लेलिस्त चल रहा है अपना उसको आपको फॉल्वल्व किया होना चाहिए आपने तो जाके थोड़ा साब को समझ में आ तब आपको पूरा समझ में आएगा और अगर आपने बीट वाला प्लेलिस्ट नहीं फॉलो किया है तो बहुत कमी वीडियो अभी जाके एक और फॉलो कर लो सुरात के दो तीन वीडियो से आपको एनफ जानकारी हो जाएगी कि हम इस वीडियो में क्या बात करें सुरात के ए सबते हैं कि सारे ही सारे ऐसे नहीं है तो कि बीच में यह लाइक ken देखा दे जितने बीपर मुटेशन हो سकते हैं वह कहां से लेके से सीथ तक के बीच में यह करेंगे जितने भी बन सकते हैं उसको देखेंगे कि मैकिसिमा मारा आज हो रहा है कि और अगर ही गलत है मतलब जो असंप्शन हमने किया था इस पर्मुटेशन में वही गलत है वैलेट नहीं है तो फिर हमें कुछ करना नहीं राइट मतलब आप बूस्ट्राइब करें तो नहीं अप्रेट करोगे और अधिन करें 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 और अभी मेरा आई फाइफ है अभी आई मेरा फाइफ है तो वह कैसे दिखेंगा वंजरो बन रही वह दिखेंगा वंजरो बन रही तो अभी मानलो हम क्या हमने मानलो हम इट्रेट करते हुए अभी मतलब इधर से मैं चल रहा हूं यह हो गया सरी फर्स्ट बिट यह होगा सेकेंड बिट यह थर्ड बिट तो अगर हम सेकेंड बिट करें अगर जिरो है मतलब वन रेस्ट बिट गोड़ा जाएगा जिरो वन रेस्ट रेस्ट बिट गोड़ाएं है मैंने तो अच्छा आप यह चेक करें अगर जिरो है मतलब वन रेस्ट यह हो जाएगा जिरो वन तो आई में वन सेट है कि आप देखे हो और हां वह सेट है मतलब यह पसंद गूड है अगर पसंद गूड है क्योंकि गूड होगा तो फिर हमें दो-दो चीज चेक करना है लेकिन अगर बैड हो जाएगा तो हमें तो कुछ चेक ही नहीं करना है मतलब उस बिट को हम कंटिन्यू कर जाएंगे और अगर वह प्रच्छी कर जाएंगे अपने सब्सक्राइब जिसको उसने बैड बोला हो बैड होना चाहिए तो अगर यह किसी सेट वाले के बारे में इसने बोल दिया अगर बारे में उसने बोल दिया कि वह बैड परिशन है इसके बारे में यह जनान क्या बोल रहे हैं बात कर रहे हैं इस घूट परशन नहीं और दूसरा क्या हो सकता है कि दूसरा ये किसी ये गुड पर्शन जो साव है वो किसी बैट पर्शन के बारे में जाके बोल दे कि नहीं ये तो गुड पर्शन अब जैसा कि हमने बात किया था कि अगर यह कुछ बोल रहे तो ही इसके बात काम को सबस्क्राइब और क्योंकि आप देख सकते हैं जान मुझ के उसने ऐसा दिया था उसमें ऐसे बहुत है कि मान लोगी टू बैट है तब आदनी और कुछ सब्सक्राइब तो अगर यह पर्मुटेशन गलत हो गया तो वहाँ से ब्रेक कर जाएंगे फर्दर क्यों हम अपना टाइंग वेस्ट करें इसमें और अगर यह पर्मुटेशन हमने माना था उसमें सारे गूड परसन और सारे बुट परसन सारे स्टेटमेंट हो रहा है तो हम छेक करेंगी कि इस पर मुटेशन में कितने घुर करेंगे अपने आंसर और हम रिटन कर देंगे अपना एंसर तो कि तो तो बिटेंग कर देगा तू रिटन कर देगा इस इस के बारे में बात कि है बिडिबेट मेरे वीडियो ने तो करन समझ में आगी है कोई दिक्कत कोई तकलीफ तो अभी कोई भी बच्चा डाउट पूचेगा तो इसका अभी काज़े में दारी होगा समझानेगा क्योंकि आपने पूरा समझ लिया है तो कमेंट में आ जाना पूरा समझ चुक है करन आपको समझा देगा कमेंट सेक्शन में और अगर उसके बाद भी नहीं समझा पा रहे तो आप टेलिग्राम ग्रूप से जुड़ सकते हैं और हमारे चैनल प्लेश्मेंट और इंटर्शिप से रिलेटेड बहुत सरब डेट आ कर देना जब यह आप सब्सक्राइब करो तो कि अगला नोटिफिकेशन को मैंशना करो विए अगर अच्छा लगा तो मेख शेर खोड़ायक और ऐसे कॉंटेस्ट कवरेज और कंप्लीट प्लेस्मेंट प्रेशन कोर्स के लिए अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर झांक यू